अब देखो, इस बात में कोई शक नहीं है कि naruto एक ऐसी एनिमे सीरीज है, एक ऐसा शो है जो कि लगभग सभी को अपनी जिंदगी में कम से कम एक बार तो देखना ही चाहिए, नो मैटर आप एनिमे फैन हो या फिर नहीं, क्योंकि जिसने भी ये शो देखा है तो वो ये बात जानता है कि naruto सिर्फ एक एनिमे नहीं है बल्कि उससे कहीं ज्यादा बढ़कर है। और क्योंकि रिसेंट टाइम पर लगभग सभी पॉपुलर एनिमे शोज के लाइव एक्शन एडेप्टेशन बन रही हैं, तो इसी चीज को देखते हुए लायंस गेट ने भी naruto की लाइव एक्शन मूवी को अनाउंस किया था आज से 9 साल पहले, यानी कि 2015 में। हालांकि अनाउंस बहुत पहले कर दिया था, बट अब जाकर सही में इस मूवी के ऊपर काम चालू किया गया है। साथ ही आज से कुछ टाइम पहले naruto की लाइव एक्शन मूवी को लेकर ऐसी अपडेट भी निकल कर आ चुकी है कि Shang-Chi and the legend of ten rings movie के डायरेक्टर डस्टिन डैनियल क्रेटिन इस मूवी को अपना डायरेक्शन देंगे। एंड ऊपर से naruto के क्रिएटर मसाशी किशिमोटो भी इस मूवी में एज ए प्रोड्यूसर इन्वॉल्व होने वाली हैं, ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से वन पीस की लाइव एक्शन सीरीज में ओडा सेंसे इन्वॉल्व हुए थे, जिसके बाद जाकर कई फैंस को भरोसा हुआ है कि ये लोग naruto के साथ जस्टिस करेंगे, क्योंकि हम जानते ही हैं कि हॉलीवुड एंड एनिमे का आपस में कुछ खास बनता नहीं है। हालांकि रिसेंट टाइम पर वन पीस की लाइव एक्शन सीरीज ने इस बात को गलत प्रूफ किया है, जिसके बाद सवाल निकल के आता है कि आखिर ये लोग इतनी बड़ी मांगा को एक मूवी के अंदर किस तरीके से दिखाने वाली हैं। तो रिसेंटली इसको लेकर भी एक नई अपडेट निकलकर सामने आई है। तो ऐसा कहा जा रहा है कि फिलहाल ये मूवी फोकस करने वाली है टीम 7 के डेवलपमेंट के ऊपर, जिसमें शामिल है Kakashi sensei, Sasuke, Naruto and Sakura. जहां से हमें इस बात का पता लगता है कि ये मूवी फोकस करने वाली है naruto के पहले 220 एपिसोड के ऊपर, जिसमें से मोस्ट ऑफ द फिलर्स हैं एंड बाकी बची वो 5 आर्क। सबसे पहली है लैंड ऑफ वेव्स, उसके बाद है Chunin exams, Konoha strike, search for Tsunade and then आता है सासके रिट्रीवल। हालांकि अभी ये बात भी कंफर्म नहीं है कि ये सारी आर्क हमें इस मूवी के अंदर देखने को मिलेगी या फिर कुछ ही। एंड साथ ही रिसेंट टाइम पर इस मूवी के बारे में जो अपडेट निकल कर आ रही है तो उसके हिसाब से ये ऐसा कहा जा रहा है कि अगर naruto का पार्ट 1 सक्सेसफुल रहता है तब जाकर ये लोग इसे एज ए फ्रेंचाइज फॉलो करेंगे। और अगर बात करें कि आपको ये मूवी कब तक देखने को मिल पाएगी तो फिलहाल के लिए कोई भी ऑफिशियल डेट कंफर्म नहीं करी गई है, क्योंकि अभी भी ये मूवी अपने अर्ली डेवलपमेंट फेज में है। पर फिर भी ऐसा मान के ही चलो कि आपको ये मूवी 2025 या फिर 2026 के आसपास तक बड़े आराम से देखने को मिल जाएगी। और अगर इसका फर्स्ट पार्ट बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल रहता है तब जाकर हमें इसके कई पार्ट देखने को मिल सकती हैं। बाकी आप में से कौन-कौन इस मूवी के लिए वेट कर रहा है तो नीचे हैशटैग naruto कमेंट करना मत भूलना।